प्रेंट्स आज के दौर्मेंट एंचन सभी लोगों के लिए एक कॉमन प्रॉब्लम पूबेंगे है। इसका सबसे बड़ा कारण है हमारे डिजायर या हमारी उम्मीदों का मन माफिक पूरा नहों है। लेकिन यदि हम एपिहास पर बहुत फर्माएं तो पाते हैं कि दुनिया के सारे लिजेंट्स, मॉनिमेंट्स से लेकर समा मुमेंट्स के एपिहास की पहजान बनने के पीछे, सतस महनत, टार्गेट पर लजर के साथ ही सायम और भैर का सूत्र चिपा हुआ है। महनत और उसके खलकी बात को प्रकृति के क्लियर कट फॉर्मूले से समझा जाता है। क्योंकि किसान भी जो दाने गोता है उसके लिए उसे तीन से चार महा के नेमित के प्रका इंटजार करना पड़ता है। इसी तरह छोटी जोपड़ी से लेकर ताजमहल के बनने के सफर में भी नियू के पत्थर से लेकर संगमूसा तक लंबी डोसेस, मैनेजमेंट और काम करने में आखलन खास होता है। अब जब की लोगों की रूटीन लाइफ भी इस तक्नीकी यूपनर मेकेनिकल बोटी जा रही है तो इंसान के सामने नई तरह दी समस्याओं का भी अमबार लग रहा है। फिर चाहे वो नीम न आने की बीमारी हो या फिर नौकरी परिवार में तालमेल और तरक्ती की टेंशन है। लेकिन यदि इंसान कनेक्टिविटी और कंट्विटी के साथ पेशेंस को अपनी लाइफ का हिस्सा बना ले तो इसकी मन माफिक जाहस पूरी ना होने की परिशानी भी खत्म हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि यदि आपका डेली रूटीन दिवस्थित है आप रोजाना या फिर निमित अंद्राल पर अपने पीते पलों का निस्पक्ष मुल्यांकन यानि की अनवाइज आडिट करते हैं तो आपको अपनी इस्थिती पर एतराज नहीं होगा। और आप नए जोच के साथ अपने साय टार्गेट हैपिनेस इन लाइफ को अचीव करने में जुट जाएंगे। यह भी साफ है सफलता पाने का कोई शॉर्ट कट नहीं होता है। लेकिन इसके लिए आपको अपने जवार का सच्चा मूल ल्यांकन करना है। क्योंकि सच ही सभी सफलताओं को पाने का मूल आधार भी है। और वो कहते हैं न कि सच सब कुछ सुनना जानना और समझना चाहता है। जबकि जूट है कि नकाब होड़े चुलता है।